बहुत ही दुखद घटना है कि एक पुजारी जी की पेट्रोल से जलाकर हत्या कर दी गई। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे। लेकिन Rajasthan के अंदर जिस तरह से पिछले तीन चार महीने के अंदर जो घटनाएं हो रही है, उसको देखकर लगता है कि अब Rajasthan की सरकार इस शासन को नहीं संभाल पा रही है, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बिगड़ी हुई है। पूरे प्रदेश के अंदर देखें तो आज जो घटनाएं हो रही है और जो आंकड़े हैं उसके अनुसार आज क्राइम के आंकड़े पूरे देश में सबसे ज़्यादा अगर कोई क्राइम हो रहा है तो Rajasthan के अंदर है। एक समय था जब Rajasthan में बहुत कम क्राइम होते थे, लेकिन आज ये जो Rajasthan की सरकार है वो इन क्राइमों को रोक नहीं पा रही है। और चाहे हमारी बहन हो, चाहे बहन बेटी हो, उसके साथ भी ऐसी घटनाएं हो रही है कि उसके साथ भी बलात्कार जैसी घटनाएं होती है। वो बहन भी सुरक्षित नहीं है। वो जब सुबह घर से निकलती है तो शाम को उसको ऐसा नहीं लगता कि वो शाम तक वापस आएगी। तो इस तरह से आज Rajasthan की सरकार निश्चित रूप से फेल हो चुकी है और अशोक जी Gehlot सिर्फ अपनी सरकार को बचाने में लगे हुए हैं। उनके अंदर की लड़ाई की वजह से वो प्रशासन को और जनता के जो वादे किए हैं उनको वो नहीं संभाल पा रहे हैं। और अब उनकी लगभग उम्र भी जैसा लग रहा है कि इन्होंने उम्र भी काफ़ी हो गई है। तो वास्तव में इनको संभालने के लिए अब कोई अगर नहीं संभलता है तो इनकी सरकार में ही दूसरे भी हैं जो उनको इस शासन को संभाल सकते हैं, वरना नहीं संभलता है तो फिर भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी कोई कमी नहीं है। तो मेरा तो यही कहना है कि अब Rajasthan के अंदर अशोक जी Gehlot पूर्ण रूप से इस शासन को नहीं संभाल पा रहे, नहीं संभाल सकते तो इस्तीफा दे सकते हैं। आज उनके पास गृह मंत्रालय भी उनके पास में और मुख्यमंत्री भी है, तो इनको अब इस्तीफा दे देना चाहिए कि उनसे ये नहीं संभल पा रहा है, क्योंकि वास्तव में ऐसी पर डे ऐसी एक एक कोई ना कोई घटना हो रही है। तो ये एक चिंता का विषय है और Rajasthan की जनता अब इस क्राइम की वजह से बिल्कुल अब ऐसा लगता है कि Rajasthan के अंदर आने वाले समय के अंदर ये जो प्रशासन Rajasthan की सरकार है वो अब सफल नहीं हो सकती कि जनता वहाँ की जनता को सुरक्षित रख सके।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।